Hello guys, welcome to Techky Yasser YouTube channel. और guys finally the most awaited smartphones Xiaomi की जो Redmi 10X series का हम वेट कर रहे थे, फाइनली Xiaomi ने तीन नए डिवाइस लॉन्च कर दिए। जो पहला डिवाइस है वो Redmi 10X है, 10X 5G है और 10X 5G Pro। तीन डिवाइस आपको देखने को मिल रहे हैं और लिटरली मैं आपको बता सकता हूँ जो प्राइस पॉइंट यहाँ पर तीनों डिवाइस की निकल के आई है, मतलब Xiaomi ने तबाही नहीं, यहाँ पर आग लगा दी है और इतने बढ़िया प्राइस पॉइंट पे इतने कमाल के स्मार्टफोन लॉन्च करे कि मैं क्या ही आपको बताऊं। तो आज की वीडियो में तीनों स्मार्टफोन्स के यहाँ पर स्पेक्स बताऊंगा, प्राइस पॉइंट बताऊंगा, इंडिया में कब आ सकते हैं, सारी चीजों के बारे में आज की इस वीडियो में बात करने वाले। तो इसी बात पे कर देना एक वीडियो को लाइक, ये वीडियो का लाइक का टारगेट रखता हम 2000 लाइक्स का, I hope क्या पर आप कर दोगे। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं सबसे छोटे भाई के बारे में जो क्या है Redmi 10X 4G। और 4G वाले की अगर हम बात करें तो बेसिकली जो Redmi Note 9 जो कि हम इंडिया लॉन्च का वेट कर रहे हैं, जो कि ग्लोबली में कुछ टाइम पहले लॉन्च हो गया था, तो बेसिकली रीब्रांड करके जो है Redmi 10X 4G नाम से वहां पर चाइना में लॉन्च हो गया है। आपको स्पेक्स की बात करें तो अगेन आपको जो बैक पैनल आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का देखने को मिलता है। डिस्प्ले 6.53 इंच का पंच होल वाला है, एज वेल एज MediaTek का Helio G85 का प्रोसेसर है, 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरे का सेटअप है, 5020 mAh की बैटरी है, 18 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है। तो Redmi Note 9 का रीब्रांड होके गया है। लेकिन अगर इसके प्राइस पॉइंट की बात करें तो यहाँ पर इसका जो बेस वेरिएंट है, सबसे अच्छी चीज मुझे चाइना की ये लगी है कि चाइना में जो है बेस वेरिएंट में आपको 4 GB की रैम, 128 GB की स्टोरेज मिल रही है, लेकिन प्राइस पॉइंट रखी गई है 999 युआन। और इंडियन प्राइसिंग में अगर आपको कन्वर्ट करके बताओ तो 10,500 रुपए में जो है आपको 4 128 वाला वेरिएंट देखने को मिल रहा है। और ये आपका Redmi Note 9 है बेसिकली। तो 10,500 रुपए में Redmi Note 9 आप बेसिकली जो 10X है अगर आपको इंडिया में मिल जाए, ये 11,000 में भी लॉन्च हो जाए 128 GB storage के साथ में, कमाल कर देगा। और जो ऊपर वाला वेरिएंट है वो आपको थोड़ा 1-2 हजार महंगे में देखने को मिलता है। अब Redmi 10X 5G की अगर हम बात करें तो ये इसका भी पर्सनली मुझे प्राइस पॉइंट काफी जबरदस्त लगा। सबसे पहले स्पेक्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर फ्रंट में और बैक में अगेन आपको यहाँ पर गोरिल्ला ग्लास 5 के साथ में एक्चुअल ग्लास पैनल देखने को मिलता है, दिखने में काफी जबरदस्त है, कलर वगैरह काफी अच्छे देखने को मिल जाते हैं। डिस्प्ले की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको 6.57 इंच का एक वाटर ड्रॉप नॉच वाला डिस्प्ले मिल जाता है। लेकिन अच्छी चीज ये है कि यहाँ पर एक सुपर एमोलेड पैनल का इस्तेमाल करा गया है और आपको 60 हर्ट्ज पे देखने को मिलता है, लेकिन जो है टच सैम्पलिंग रेट है वो आपको 180 हर्ट्ज का देखने को मिलता है। तो डिस्प्ले अच्छा लगा कि Xiaomi वाले लोगों ने यहाँ पर फाइनली जो है एमोलेड इसमें प्रोवाइड कराई दिया है मिड रेंज सेगमेंट में। साथ में रैम एंड स्टोरेज की अगर हम बात करें तो जो 10X 5G है उसमें आपको 3 से 4 वेरिएंट अलग अलग देखने को मिलते हैं, जैसे कि 664 से स्टार्ट होता है, फिर 6 128 है, 8 128 है, फिर 8 256 GB है, अलग अलग वेरिएंट्स देखने को मिल जाते हैं। UFS 2.1 storage type दिया गया है और LPDDR4X का यहाँ पर रैम टाइप देखने को मिल जाता है।
परफॉर्मेंस की बात करें जो कि मतलब अनबिलीवेबल है, क्योंकि यहाँ पर आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 820 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि कुछ ही हफ्ते पहले मीडियाटेक ने अनाउंस करा था। और आपको बता दूं 7 nm technology पे बेस्ड है, लेकिन उससे भी कमाल का फीचर ये है कि भाई इसकी जो परफॉर्मेंस है काफी जबरदस्त है। एंड 2 का स्कोर आता है 4,15,000 रुपए, 15,000 रुपए बोल रहा 4,15,000 का, मतलब कमाल का यार परफॉर्मेंस स्कोर वाइज अगर आप देखोगे तो बहुत ही आउटस्टैंडिंग रहने वाला है ये प्राइस पॉइंट पे। साथ में कैमरास की अगर हम बात करें तो बैक में आप देख सकते हो ट्रिपल रेयर कैमरे का सेटअप है। प्राइमरी सेंसर 48 मेगापिक्सल है, 8 megapixel ultra wide angle lens है, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है। साथ में सेल्फी कैमरा यहाँ पर आपको 16 मेगापिक्सल की देखने को मिल जाती है। एज वेल एज अगर हम एंड्रॉइड वर्जन UI की अगर हम बात करें तो आउट ऑफ the box आपको एंड्रॉइड 10 मिल जाता है, MIUI 12 के साथ में देखने को मिलता है। एज वेल एज सेंसर्स वगैरह आपको सारे देखने को मिल जाते हैं, including in display fingerprint scanner का सपोर्ट दिया है, फेस अनलॉक का फीचर भी मिल जाता है। बैटरी लाइफ यहाँ पर आपको 4520 mAh की देखने को मिलती है टाइप सी पोर्ट के साथ में, और 22.5 वॉट की आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। IR blaster, 3.5 headphone jack, liquid cooling, ये सारे फीचर्स भी आपको देखने को मिल जाते हैं। अब सबसे मेन बात भाई, क्या प्राइस पॉइंट पे यहाँ पर Redmi वालों ने लॉन्च करा है, तो Redmi 10X 5G की अगर मैं बात करूं प्राइस पॉइंट की, तो जो बेस वेरिएंट है 664 से स्टार्ट होता है, प्राइस पॉइंट रखी गई है 1599 युआन। तो इंडियन प्राइसिंग में कन्वर्ट करके बताओ तो अराउंड 17,000 रुपीस का यहाँ पर आपको बैठता है। और 17,000 रुपए में आपको AMOLED display, glass body, Dimensity 820 का इतना पावरफुल प्रोसेसर, कैमरास भी अच्छे लग रहे हैं, एज वेल एज आपको 22.5 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है। और कुल मिला के ये स्मार्टफोन मतलब मुझे पर्सनली काफी बढ़िया लग रहा है। इंडिया में ये प्राइस पॉइंट पर अगर आ जाता है लिटरली किल करके रख देगा यहाँ पर सारे ब्रांड्स को। और सबसे मेन बात तो यहाँ पर ये 5G smartphone है, तो 17,000 रुपए में डुअल बैंड 5G मतलब डुअल 5G का सपोर्ट है, तो ये सबसे यहाँ पर कमाल की बात है, क्योंकि जो डायमेंसिटी 820 है बेसिकली जो है 5G chipset है। तीसरे स्मार्टफोन की अगर हम बात करें जो कि सबसे बड़ा भाई है, तो बेसिकली उसका नाम है Redmi 10X 5G Pro। और आपको बता दूं 10X 5G और 10X 5G Pro में ज्यादा डिफरेंस नहीं है। बेसिकली जो डिजाइन वगैरह आपको सिमिलर देखने को मिलता है, डिस्प्ले आपका वही सिमिलर AMOLED वाला देखने को मिलता है, लेकिन जो चेंजेस है वो मैं आपको बता देता हूं। सबसे बड़ा चेंज यहाँ पर करा गया है वो इसके कैमरे को लेके। जो प्रो वाला वेरिएंट है उसमें आपको 48 मेगापिक्सल प्राइमरी मिल जाता है, 8 megapixel ultra wide angle lens है। बाकी के जो दो लेंस है उसको मैं आपको बता दूं, 5 मेगापिक्सल का आपको टेलीफोटो लेंस मिल जाता है जो कि 30x तक के आप यहां पर जूम का सपोर्ट मिल जाता है। जबकि जो चौथा कैमरा है वो आपको 5 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस देखने को मिलता है। तो कैमरास 5G variant से जो प्रो वाले वेरिएंट में जो थोड़ा अपग्रेड करके दिया गया है। जबकि फास्ट चार्जिंग की अगर हम बात करें तो नॉर्मल वाले वेरिएंट में आपको 22.5 वॉट की मिलती है, जबकि प्रो वाले वेरिएंट में आपको 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। और प्रो वाले वेरिएंट में आपको NFC का सपोर्ट भी मिल जाता है। और प्रो में जो सेल्फी कैमरा है वो भी थोड़ा अपग्रेड करके जो है 20 मेगापिक्सल का यहाँ पर करा गया है। तो प्रो वाला भी यहाँ पर काफी आउटस्टैंडिंग लग रहा है। प्रो वाले की अगर हम वेरिएंट की बात करें तो यहाँ पर आपको दो वेरिएंट में देखने को मिलता है। 8 GB वाला ही स्टोरेज वेरिएंट है, 8 128 है और 8 256 GB है।
8 128 से यहाँ पर ये स्टार्ट होता है, प्राइस पॉइंट रखी गई है अराउंड 2299 युआन, तो इंडियन प्राइसिंग में कन्वर्ट करोगे तो 24,000 रुपीज के आसपास ये बैठता है। और 24,000 रुपीज में 8 128 से स्टार्ट होने वाला स्मार्टफोन जो कि इतने अच्छे आपको टेलीफोटो लेंस और सारी चीजों को प्रोवाइड करा रहा है। अगेन यहाँ पर भी डायमेंसिटी 820 है, तो इसकी प्राइस पॉइंट भी मुझे पर्सनली स्टोरेज वेरिएंट के हिसाब से काफी जबरदस्त लगी है। तो तीनों स्मार्टफोन अगर आप देखते हो Redmi 10X 4G, 10X 5G और 10X 5G Pro जो है, तीनों के तीनों वैल्यू फॉर मनी है। और अगर सेम प्राइस पॉइंट पे इंडिया में आ जाते या 500 हजार और थोड़ा एक्सपेंसिव भी आते तो मेरे हिसाब से इंडिया में तबाही मचा देंगे। और इंडिया में कब आ सकते हैं तो डेफिनेटली Redmi को भाई अभी कोई इतना खास फोन इंडिया में चल नहीं रहा है, तो मेरे हिसाब से जून जुलाई के महीने में अगर ये आ जाते हैं लिटरली मार्केट में आग लगा देंगे। बाकी पोको वाले अलग अपनी सेटिंग करके बैठे रहते हैं, मे बी जो रीब्रांड करके वो लोग पोको M2 Pro या कुछ और नाम से लॉन्च कर सकते हैं, ऐसा भी यहाँ पर पॉसिबल है। पर क्या मुझे कमेंट सेक्शन में बताना तीनों स्मार्टफोन में से सबसे best value for money smartphone आपको कौन सा दिख रहा है और आप तीनों में से कौन से स्मार्टफोन का वेट कर रहे हो, मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। और भाई वीडियो यहाँ पर फटाफट से मैंने जो गर्मा गर्म अपडेट्स दिया वो आपको कैसी लगी मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। सो I hope कि मैं आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूं आपसे अगली किसी वीडियो में, जब तक के लिए thank you.